डियर स्टूडेंट्स आज हम लोग कक्षा छः के संस्कृत का सेकंड अध्याय, संस्कृत वंदना, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं स्लाइड में, संस्कृत वंदना को पढ़ेंगे। ठीक, सबसे पहले हम रीड करेंगे। संसार दुखानि विनाशयन्तीं विज्ञानवाणीं विनिवेशयन्तीं वागीश्वरी सूर्यसं प्रकाशम सरस्वती सादर मानतोहम। एक बार फिर से, संसार दुखान विनाशयन्तीं विज्ञान वाणीं विनिवेशयन्तीं वागेश्वरी सूर्यसं प्रकाशम सरस्वती सादर मानतोहम। अब हम इसकी व्याख्या देखेंगे, आपका जो वंदना है, सबसे पहले इसकी व्याख्या देखेंगे, ठीक। देखिएगा आप लोग कि संसार दुखान विनाशयन्तीम, सरस्वती माँ की वंदना है, जिसमें हम सभी छात्र और शिक्षक यह सरस्वती माँ से वंदना करते हैं कि हे सरस्वती माँ, आप संसार अर्थात संसार के या संपूर्ण दुखान दुखों को, दुखों का विनाशयंतिम नाश करने वाली हैं। हे सरस्वती माँ, आप संसार के दुखों का नाश करने वाली हैं, विनाश करने वाली हैं। विज्ञान वाणीम विनिवेशयंतिम, और आप विज्ञान की वाणी विनिवेशयंतिम प्रदान करने वाली हैं। वागीश्वरी, वागीश्वरी माँ सरस्वती को बोला जाता है, वाक की ईश्वर अर्थात वाणी की देवी माँ सरस्वती। ठीक, सूर्य सम प्रकाशम, आपका, आप सूर्य के समान तेज वाली माँ सरस्वती, सादर सरस्वती सादर मानतो हम, मैं ऐसी माँ सरस्वती का सम्मान करता हूँ, आदर करता हूँ। ठीक, फिर से एक बार देखेंगे कि संसार दुखान विनाशयंतिम अर्थात संसार के दुखों का नाश करने वाली, विज्ञान वाणी विज्ञान की वाणी विनिवेशयंतिम प्रदान करने वाली, वागीश्वरी सूर्य प्रकाशम वाक की देवी वाणी की देवी माँ सरस्वती सूर्य प्रकाशम सूर्य के समान तेज वाली सरस्वती सादर मानतो हूँ, माँ सरस्वती का मैं सादर करता, सादर सम्मान करता हूँ। ठीक, अब हम इसके एक बार फिर से देखेंगे कि मैं ऐसी माँ सरस्वती की वंदना करता हूँ, उनकी, उनका आदर करता हूँ, उनका सम्मान करता हूँ। किनकी? माँ सरस्वती की। ऐसी माँ सरस्वती जो संसार के दुखों का विनाश करने वाली हैं, नाश करने वाली हैं, दुखों को हरने वाली हैं, ठीक। विज्ञान की वाणी, ज्ञान विज्ञान की वाणी प्रदान करने वाली, विनिवेश अंतिम अर्थात प्रदान करने वाली हैं। वागीश्वरी, जैसा कि हमने बताया, वागीश्वरी किसको कहा जाता है? माँ सरस्वती को कहा जाता है कि सूर्य के समान, सूर्य सूर्य सम प्रकाशम, सूर्य के समान प्रकाश तेज प्रदान करने वाली वागीश्वरी, वाक की देवी, वाणी की देवी माँ सरस्वती की मैं क्या करता हूँ? उनकी वंदना करता हूँ, उनकी, उनका, उनकी प्रार्थना करता हूँ, उनका आदर करता हूँ, उनका सम्मान करता हूँ। ठीक, जैसा कि हम समझ पा रहे हैं कि आप लोग को वंदना का पहला श्लोक समझ में आ गया होगा। ठीक, धन्यवाद।